लीला क्रमांक पूर्वा दो सौ चौवन, दादोस और नागदेव को दर्शन। दादोस और नागदेव जब पान सुपारी नारियल आदि बीड़े का सामान लेकर अपने स्थान पर वापस आए, तब वे सब मिलकर विधिवत भगवान के दर्शन करने के लिए बीलमठ में आए। उस समय भगवान मंदिर के अंदर ही आसन पर विराजमान थे। भगवान ने गले मिलकर दादोस की को क्षमालिंगन दिया। दादोस ने साष्टांग दंडवत प्रणाम कर भगवान के श्री चरणों को स्पर्श किया। दादोस के साथ आए नागदेव, अबाईसा आदि सबने भगवान के चरणों को स्पर्श कर उन्हें दंडवत प्रणाम किया। उमाईसा और महादाईसा ने भी भगवान के श्री चरणों पर मस्तक रखकर उन्हें दंडवत प्रणाम किया। उस समय भगवान ने धीरे से कहा, त्र्यंबक जाने वाली स्त्रियां भी इनके साथ ही हैं। इसके बाद वे सभी भगवान के सम्मुख बैठकर भगवान के दर्शन का लाभ प्राप्त करने लगे। भगवान की सुंदर श्री मूर्ति को देखकर सबके मुख पर प्रसन्नता की लहर झलकती दिखाई दे रही थी। लीला का हेतु। दादोस पूर्व जन्म के पतित पुरुष थे, पर किसी विशेष क्रिया के कारण उन्हें परमेश्वर के अवतार की प्रसन्नता प्राप्त थी। परमेश्वर की कर्म के कारण उन्हें परमेश्वर के सेवा दास्य करने का सुअवसर प्राप्त हो रहा था। नागदेव मूल अधिकारी थे। उन्हें ज्ञान के बाद प्रेम साधन प्राप्त होना था, क्योंकि उन्होंने किसी अवदर्शी अवतार का भजन पूजन किया था, पर वह समय अभी दूर है। प्रत्येक जीव ने अविधि के कारण योग्यता के साथ कुछ अयोग्यता भी अर्जित की होती है। ज्ञान अथवा प्रेम साधन प्राप्त होने में वह अयोग्यता उसमें बाधा उत्पन्न करती है। इसके अतिरिक्त उसमें कुछ अनाधिकार दोष होते हैं और, और कुछ कर्म भी ऐसे होते हैं, उनका पहले नाश किए बिना कोई भी साधन प्राप्त नहीं होता। यह कार्य परमेश्वर ही अपनी सेवा दास्य से सन्निधान में करवाते हैं, इसलिए नागदेव को वह विलंब से ही प्राप्त होगा। अंक लीला क्रमांक पूर्वा दो सौ चौवन यहाँ संपूर्ण होती है। लीला क्रमांक दो सौ पचपन, पान ग्रहण करने पर नागदेव को स्थिति सुख। थोड़ी देर बाद भगवान ने चुबाए हुए पान का शेष भाग एक बर्तन में डाल दिया। इसके बाद बाईसा ने उस पान का प्रसाद वहां उपस्थित सभी भक्तिजनों को थोड़ा थोड़ा दिया। दादोस ने इससे पहले ही नागदेव को कहा था कि वह भगवान के मुख से निकला पान का प्रसाद कभी भी ग्रहण न करे। हमारे तो वे गुरु हैं, इसलिए हमें तो प्रसाद लेने का अधिकार है, तुम्हारा यह अधिकार नहीं। पर नागदेव ने इस बात की ओर ध्यान न देते हुए भगवान के पान का प्रसाद अपने हाथ में ले लिया। फिर वे अपने मन में सोचने लगे कि यदि ये कोई पर महान प्रभावशाली पुरुष होंगे तो उसे इस प्रसाद का ग्रहण करने पर कुछ पुण्य प्राप्त होगा, अन्यथा उसने अपने जीवन में नाच गान करने वाले कलाकारों का जूठा प्रसाद अनेक बार खाया हुआ है। ऐसा निश्चय करके उसने उस पान प्रसाद को अपने मुख में डाल दिया। ऐसा करते ही नागदेव को स्थिति का विशेष सुख प्राप्त होने लगा। इस प्रकार वे कुछ समय तक उस स्थिति के आनंद में निमग्न होकर वहीं बैठे रहे। लीला का हेतु।
जब नागदेव ने भगवान के पान का प्रसाद लिया तब उन्हें स्थिति का सुख प्राप्त होने लगा। उन्हें दादोस से भी स्थिति सुख प्राप्त हुआ था, पर वह सुख देवता की विद्या से प्राप्त था, कनिष्ठ था। पर भगवान के पान से जो उन्हें स्थिति सुख प्राप्त हुआ वह देवता के सुख फल का आनंद था। इसे विद्या आनंद कहते हैं। भगवान ने इसके माध्यम से नागदेव को अपने वेद का संचार किया। इसने उसे आश्चर्यचकित कर दिया। अंक लीला क्रमांक पूर्वार्ध दो सौ पचपन यहाँ संपूर्ण होती है। लीला क्रमांक दो सौ छप्पन, नागदेव को स्थिति का अंतर स्पष्ट करना। नागदेव भगवान से प्राप्त स्थिति के आनंद में कुछ देर तक निमग्न रहे। उसके बाद जब वे अपनी पूर्व स्थिति में आ गए तो भगवान ने नागदेव से पूछा, महात्मा महात्मा दादोस से भी आपको स्थिति सुख प्राप्त हुआ होगा और आज हम हमसे भी स्थिति का सुख तुम्हें प्राप्त हुआ है, तो इन दोनों में तुम्हें कुछ अंतर दिखाई दिया कि नहीं? इस पर नागदेव ने कहा, भगवान, आपसे मुझे जो आज यहाँ सुख आनंद प्राप्त हुआ है वह दादोस से प्राप्त होने वाले सुख से बहुत अधिक है, विशेष प्रकार का है। तो भगवान ने कहा, वह स्थिति सुख है और यह स्थित्यंतर है, अर्थात उससे एक विशिष्ट प्रकार का है, उच्च है। एथोनी तुमा स्थित्यंतर गा, यह देवता के सुख फल का आनंद है। लीला का हेतु। सावध होने पर भगवान ने नागदेव को स्पष्ट किया कि जो सुख उन्हें दादोस से प्राप्त होता है उससे वह सुख आनंद उच्च कोटि का है। दादोस से प्राप्त होने वाला सुख देवता की शिल्प विद्या का है और भगवान से प्राप्त होने वाला सुख आनंद देवता की स्थूल विद्या का है, इसलिए इसे फल आनंद कहा गया है। परमेश्वर से प्राप्त होने वाले आनंद की भगवान ने प्रतिष्ठा स्थापित की, पर की प्रतीति और अन्य की व्यावृत्ति, यह लीला अवरदान के अंतर्गत आती है। अंक लीला क्रमांक पूर्वार्ध दो सौ छप्पन यहाँ संपूर्ण होती है। लीला क्रमांक पूर्वार्ध दो सौ सत्तावन, नागदेव के अज्ञान की निवृत्ति। एक दिन भगवान बाहर घूमने जा रहे थे। उस समय नागदेव गोदावरी नदी से वापस लौट रहे थे। तब नागदेव ने तब भगवान ने नागदेव से पूछा, नागदेव तुम कहाँ गए थे? इस पर नागदेव ने उत्तर में कहा, भगवान मैं नाक साफ करने गया था। फिर भगवान ने पूछा, नागदेव तुम्हें स्थिति सुख कहाँ से प्राप्त होता है? तब नागदेव ने कहा, भगवान दादोस से, परंतु आज मुझे जो आपसे स्थिति का आनंद प्राप्त हुआ है वह उससे भी अधिक सुखद था। इस पर फिर भगवान ने कहा, नागदेव वहां भी तुम्हें स्थिति का सुख तब प्राप्त हुआ था जब दादोस ने हमारा नाम लिया था। वह सुख भी तुम्हें हमारे सामर्थ्य से ही प्राप्त हुआ था। दादोस तो साधारण सा जीव है, उसे भी हमसे ही विद्या प्राप्त हुई है। तब नागदेव को स्पष्ट हो गया कि भगवान का दादोस से अधिक महत्व है। इस प्रकार भगवान ने नागदेव के मन के अज्ञान को दूर कर दिया। लीला का हेतु।
भगवान ने नागदेव को स्पष्ट करते हुए कहा कि दादोस के करने अथवा कहने से जीव के पाप कर्मों का नाश नहीं होता। दूसरी बात यह है कि दादोस ने पहले ही स्पष्टीकरण दे दिया है कि दादोस से तो स्थिति का सुख कभी होता है, कभी नहीं भी होता, पर भगवान से सुख अवश्य प्राप्त होता है। देवता की संत क्रिया का जीव से नाश नहीं होता। परमेश्वर ही इन सब इन सब का नाश करने में समर्थ है। अंक लीला क्रमांक पूर्वार्ध दो सौ सत्तावन यहाँ संपूर्ण होती है। दंड प्रणाम। जय श्री।